साइज़ में छोटा होना सबसे बड़ी बात है।
अच्छा।
साइज़ में छोटा होना चाहिए। जनरली सेंट्रल एटम हम लोग है ना सेकंड पीरियड के एलिमेंट्स भी देखेंगे, तुम लोग कहीं भी देखना। अगर सेकंड पीरियड के element except fluorine except fluorine generally second period के एलिमेंट्स देखने को मिलेंगे जनरली। अब जैसे मान लो देखो, अब नाइट्रोजन भी तो अरे मैंने गलत कर दिया है। सॉरी सॉरी गलत कर दिया मैंने। ऐसा नहीं होगा, सल्फ़र ही होगा इसमें सेंट्रल एटम है ना।
हाँ।
सल्फ़र के पास आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है?
छः।
सिक्स।
हाँ।
तीन से फ्लोरीन कनेक्ट हो गया और ट्रिपल बॉन्ड से एन, ऐसा
हाँ सर।
ट्रिपल बॉन्ड से
तो ज़ीरो हो गए। क्या बोल रहे हो? ट्रिपल बॉन्ड से
एन कैसे कनेक्ट हो सकता है अभी?
तो क्या करोगे फिर? नहीं, ये भी कनेक्ट नहीं करना है, वो भी नहीं करना है, तो फिर करना क्या है? है? नहीं करेगा एन ट्रिपल बॉन्ड से कनेक्ट हो गया, सिंगल बॉन्ड से एन को कनेक्ट करेगा। बोल जल्दी बोल। इसके अलावा क्या ऑप्शन है तेरे पास?
हाँ ठीक है समझा।
अब जीनॉन है, जीनॉन के ऊपर आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? एट, नेगेटिव चार्ज आएगा नाइन, तो थ्री यहाँ पर, तो three to one six answer आ गया।
हाँ सर आ गया।
एक्सरसाइज थ्री पार्ट टू में बोलो,
फोर।
फोर्थ वाले में सिलिकॉन और सल्फर में डाउट है।
डायरेक्ट याद रख लो यार, क्या डाउट है इसमें।
सर फिफ्थ वाला भी।
फिफ्थ और फोर्थ, फोर्थ तो यार फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चन है, मतलब इसमें क्या है, which of the following exist as covalent crystal की बात करिए ना, सल्फर क्रिस्टल नहीं है, सिलिकॉन आएगा आंसर, सल्फर के क्रिस्टल नहीं बनते हैं इन solid.
sir sulphur Powder form में करता है ना नॉर्मली?
हाँ मतलब उसमें वो अल्फा सल्फर बीटा सल्फर होता तो सॉलिड फॉर्म में ही है, बट वो कोवलेंट क्रिस्टल नहीं होते हैं।
अच्छा हाँ ठीक है।
कौन सा इसके बाद फिफ्थ भी बोला कोई?
हाँ।
फिफ्थ में यही है कि देखो सी एस आई थ्री है, अब तुम्हारे पास ऑप्शन क्या है, सीजियम तो प्लस वन में ही रहेगा ना,
हाँ सर।
तो I three minus one में रहेगा। I three minus तो एग्जिस्ट करता है, देखा ही होगा बहुत बार।
हाँ सर।
तो ऐसा थोड़ी सीजियम थ्री प्लस और थ्री आई माइनस ऐसा कर दोगे, ऐसा होगा ही नहीं, बस हो गया।
सर वो फोर्थ वाला एक मिनट अ, क्या मतलब समझा नहीं मुझे।
समझा ये है कि वो फैक्चुअल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, उसमें कुछ ऐसा बहुत ज्यादा हम ऐसे थ्योरेटिकली बहुत, क्या बोलते हैं, कॉन्सेप्चुअली कुछ बात हम बोल नहीं सकते कि कोवेलेंट क्रिस्टल कौन है, तो उसमें सिलिकॉन ही आंसर आएगा। सिलिकॉन का एक कोवेलेंट क्रिस्टल है, वो सिलिकॉन वाला सिलिकॉन नहीं है, सिलिकॉन है ये, ये, ये नहीं है ये, ठीक है। सिलिकॉन और सिलिकॉन में डिफरेंस होता है।
ठीक है सर।
अ, अब हमें क्या करना है इसके बाद, bonding two, bonding two exercise one part one discuss करते हैं। Chemical bonding two exercise one part one, exercise one part one में बोलिए केमिकल बॉन्डिंग टू में
सी फाइव का सेवन।
सी फाइव का सेवन और, और बोलिए जल्दी बोलिए, एक
सर सी फाइव का ही थर्ड भी।
थर्ड भी, और exercise one part one bonding two,
C five का वन और टू।
eight भी है सर।
ऐसा है क्या साला सी फाइव में जो इतना पूछ रहे हो?
सी फाइव का एट भी है सर।
सी फाइव का एट भी, और कोई दिक्कत है? बस हो गया। चलिए सी फाइव का first C H four, P H three, A S H three और एस बी एच थ्री, है ना। इसमें बोला है one has highest and least bond angle. तो देखो कार्बन यहाँ आता है, इधर नाइट्रोजन, इधर फास्फोरस, इधर आर्सेनिक, इधर एंटीमोनी, ठीक है। इन सब के एच थ्री बनाने, ठीक है। अब इसमें तो क्या होगा, नो हाइब्रिडाइजेशन, है ना, नो ड्रैगो रूल, ठीक है।
हाँ सर।
इसमें क्या होगा, नो हाइब्रिडाइजेशन ड्रैगो रूल। तो बॉन्ड एंगल क्या होता है, अप्रॉक्स 90 डिग्री होता है। तो मैं इसमें तुम्हें बता देता हूँ, ड्रैगो रूल जब भी हम लोग ऐसे बनाते हैं तो बॉन्ड एंगल ऊपर से नीचे जाने पर थीटा डिक्रीज होता है। डिक्रीज मतलब बहुत ज्यादा डिक्रीज नहीं, कि अगर इसका 91.5 है तो इसका 91 होगा, इसका 90.5 होगा, ऐसे अप्रॉक्स ऐसे एक, एक आधा डिग्री से वेरी कर सकते हैं बस। सब 90 के आसपास होंगे, बट ऊपर से नीचे जाने पर थीटा डिक्रीज होता है, ठीक है। और सी एच फोर का तो हमें पता ही है 109 डिग्री 28 मिनट, ठीक है।
समझ गए?
हाँ सर।
ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेक हाँ?
तो वो नीचे जाने से डिक्रीज होने का कोई रीजन?
नहीं, कोई रीजन नहीं है। डिक्रीज होता है मतलब बहुत ही माइनर सा डिक्रीज होता है तो माइनर से डिक्रीज होने का बहुत एक सिग्निफिकेंट रीजन हम लोग नहीं बोल सकते, क्योंकि सभी में हाँ क्या?
बॉन्ड लेंथ नहीं बता सकते। बॉन्ड लेंथ बढ़ रहा है मतलब थोड़ा सा ही सही पर बॉन्ड लेंथ बढ़ रहा है।
तो बॉन्ड लेंथ बढ़ रहे से बॉन्ड एंगल का क्या लेन देना है?
एटम पास आ सकते हैं ना मतलब अगर सेंट्रल एटम और अ, बाकी के एटम का डिस्टेंस बढ़ गया तो एटम थोड़ा पास आ सकते हैं।
तो
तो एंगल कम हो जाएगा ना।
अरे यार प्योर पी ऑर्बिटल है, उससे ओवरलैपिंग होके बन रहा है, कोई तीन लोग ऐसे 90 पर लगे हैं, कोई तीन लोग ऐसे 90 पर रखे हैं तो क्या मतलब है? मतलब कैसे तुम जज करोगे बॉन्ड एंगल का बॉन्ड लेंथ से? कहीं तूने पढ़ा है पहले ये चीज़ कहीं किसी से?
वो एक बुक में था मतलब।
कौन सी बुक में था?
नहीं लोकल थी वो मैं।
देखो आ, मतलब जैसे है ना मतलब अगर मैंने कहीं पढ़ा होता बहुत सॉलिड रीजन तो मैं तुम्हें बता देता क्योंकि बॉन्ड लेंथ से बॉन्ड एंगल को बहुत अच्छे से जस्टिफाई करना और उसमें भी बॉन्ड एंगल बहुत माइनर सा चेंज हो रहा है। ऐसा नहीं है कि बहुत भयानक सा चेंज आ गया बॉन्ड एंगल में वैसा नहीं हो रहा है। और यहाँ पर प्योर पी ऑर्बिटल का ओवरलैपिंग हो रहा है। तीनों भी एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। तो बॉन्ड एंगल ऑलमोस्ट तीनों में सेम है ऑलमोस्ट बट अगर एग्जैक्टली देखें तो बॉन्ड एंगल कम ही होता है ऊपर से नीचे जाने पर ठीक है? जैसे अगर ऊपर हम लोग देखें ऑक्सीजन फैमिली में है ना? तो H2S, H2SE, H2T तो इसमें भी ऊपर से नीचे जाने पर ठीक ठाक क्या होगा? छोटा होगा, ठीक है? अब सेकंड वाला है जैसे same H2O, H2S, H2T और CO2 तो अब देखो इसमें सेकंड वाले में किसी ने पूछा है तो CO2 तो मैक्सिमम होगा। समझ आती है बात?
हाँ सर।
और मिनिमम कौन होगा? H2T क्योंकि इसमें ड्रैगोज रूल लग रहा है तो H2S से छोटा ही होगा H2T ठीक? देखो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होगी जो डिस्कशन से भी क्लियर होगी क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो डिस्कशन को लाइट लेते हैं कि ठीक है मेरे को तो कोई डाउट ही नहीं आया। आ, तो मैं ना मैं क्यों डिस्कशन देखूँ? क्योंकि है ना तुमने शायद उसका है ना वो संकेत बिरादर का वीडियो देखा होगा उसने एक अपना प्रिपरेशन वाला वीडियो बनाया था देखा किसी ने उसका वीडियो?
हाँ सर कुछ कुछ देखा था थोड़ा मतलब।
हाँ तो उसने भी है ना यही बात बोली थी तब तब उस टाइम भी उनके बैच को मैंने ही पढ़ाई थी केमिस्ट्री तो तब भी उनको भी मैं यही बात बोलता था। कि है ना डिस्कशन में अगर तुम्हारे को डाउट नहीं है ना तो भी डिस्कशन देखो, सुनो, क्योंकि दूसरे बच्चों में हो सकता है जो तुम चीज़ सोच नहीं पाए हो, दूसरे बच्चे ने सोची हो तो उससे भी बहुत सारी नई नई चीज़ें पता चलती है तो डिस्कशन भी इंपॉर्टेंट होता है मतलब डिस्कशन तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ऐसा नहीं है कि हाँ मेरे से तो सारे हो गए तो अब मैं सुनता ही नहीं हूँ डिस्कशन, चलो छोड़ दो तो वैसा नहीं करना है। डिस्कशन सुनने से भी बहुत सारी चीज़ें क्लियर होती है तो डिस्कशन से भी हम लोग नई नई चीज़ें देखेंगे, जैसा अभी मैंने ये चीज़ क्लास में तुम्हें बताई नहीं थी तो डिस्कशन में बता दी। तो बात तो वही है लेक्चर का ही पार्ट है। इसके बाद देखो फ़र्स्ट हो गया सेकंड हो गया थर्ड थर्ड में देखो अगेन PH3 और H2O है। तो क्या PH3 में PH3 में क्या हम्म, क्या बोलते हैं? PH3 में तो वो है ना Drago rule
No hybridization.
No hybridization तो ऑब्वियसली H2O में बॉन्ड एंगल ज़्यादा होगा, क्योंकि तो 90 के क्लोज है PH3 तो ठीक है? फिर सेवन और एट सेवन
सर नो हाइब्रिडाइजेशन से हम लोग कोई एंगल निकाल ही नहीं सकते मतलब।
अरे बोला तो है ड्रैगो रूल में यार, कितनी बार बताऊँ, थीटा अप्रोक्स 90 के इक्वल होगा, क्योंकि प्योर ऑर्बिटल्स ओवरलैप कर रहे हैं तो इसमें तीन बॉन्ड बन रहे हैं तो P X P Y P Z ऐसे ओवरलैप करेंगे तो इनके बीच में एंगल 90 के डिग्री के क्लोज रहेगा। ड्रैगो रूल में मैंने बताया है, ठीक है?
अच्छा सर।
नोट्स अच्छे से पढ़ो। NH3 और NF3 किसने पूछा यार ये? कौन है ये डाउट पूछने वाला? सेवन
सर मैंने पूछा था।
मैंने कौन नाम बोलो?
सर मुतासिम।
तो तुम मतलब क्या कैसे तुमने डाउट पूछा? तुम्हारे तो परसेंटाइल भी अच्छा था शायद, जैसे मेरे को याद आ रहा है।
सर मतलब
तो जेईई मेन में क्या परसेंटाइल था तेरा?
98
हाँ तो देख 98 परसेंटाइल तू बना के बैठा और ऐसे ऐसे डाउट पूछ रहा है। अब देख NH3 और NF3 में है ना, मैंने बताया जैसे NH3 और NF3 दोनों में हाइब्रिडाइजेशन सेम है, सब कुछ सेम है बट टर्मिनल एटम का इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी को देख, ठीक है? तो जो बॉन्ड पेयर्स होंगे वो फ्लोरीन की तरफ़ शिफ्टेड रहेंगे इसमें, ऐसा होगा? और NH3 में कहाँ शिफ्टेड रहेंगे? NH3 की तरफ़। तो बॉन्ड पेयर में रिपल्सन कहाँ ज़्यादा होगा NH3 में या NF3 में?
एन एच थ्री में।
तो बस बॉन्ड एंगल NH3 में ज़्यादा है NF3 से। अब जैसे एट्थ है, अब एट्थ में देखो मैंने तुम्हें बताया है, ये कॉन्सेप्ट भी मैंने तुम्हें बताया है कि अगर देखो ठीक है टर्मिनल एटम का इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी तो ठीक है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी को कब कंसीडर करते हैं? जब छोटे छोटे एटम हो, जब एटम बड़े बड़े आ जाए तो हम लोग उस उस केस में क्या देखते हैं? साइज़ देखते हैं। तो PCl3 और PF3 में कौन बड़ा होगा? किसका बॉन्ड एंगल ज़्यादा होगा? मैंने पढ़ा है यार ये, तुम ऐसे ऐसे डाउट मत पूछो, नोट्स वोट्स को पढ़ो, ऐसे डाउट पूछो कैसे काम चलेगा फिर। समझ में आती है बात या नहीं आती? बोलो।
हाँ सर।
एक्सरसाइज वन पार्ट वन में और कोई डाउट है?
सर डी थ्री में क्या करना है एक बार बताना।
डी थ्री में क्या करना है? और D three calculate the individual and average oxidation state number if required और mark the element also draw the structure. लिखा तो है ये सब जो लिखा यही करना है।
जैसे मैं एक एक बता देता हूँ, है ना? एक बता देता हूँ। एक कौन सा बताता हूँ जो मेरे को सबसे इजी लग रहा है वही बताऊँगा। सी आर ओ फाइव है ना? फोर्टीन नंबर वाला है वो। अब देख, इसमें मैं सभी का ऑक्सीडेशन नंबर निकाल रहा हूँ। देख बॉन्ड से मैंने निकाल रहा हूँ। जैसे ये माइनस वन माइनस वन में होंगे ये ऑक्सीजन सारे, और ये ऑक्सीजन माइनस टू में होगा। ये बात समझ आती है? ये दोनों चारों ऑक्सीजन माइनस वन में क्यों बोले और वो ऑक्सीजन माइनस टू में क्यों बोला?
क्योंकि वो अ, एक साइड से ऑक्सीजन से अटैच है एक साइड से क्रोमियम से।
परऑक्साइड लिंकेज परऑक्साइड लिंकेज में ऑक्सीजन माइनस वन में होता है। समझ में आती है बात?
हाँ सर।
और अब सारे माइनस हो गए तो ये वाला प्लस सिक्स में हो जाएगा क्योंकि माइनस में सिक्स है तो इसको प्लस सिक्स में होना पड़ेगा, ठीक है? अब इसने बोला क्या है? अंडरलाइन का बताना है। अब अंडरलाइन का तो ठीक है, हम बता चुके क्रोमियम प्लस सिक्स में है। चलो ठीक है, हम मैंने अंडरलाइन का बता चुके क्रोमियम प्लस सिक्स में। अब इंडिविजुअल बताना है ऑक्सीजन का तो चार ऑक्सीजन माइनस वन में है और एक ऑक्सीजन माइनस टू में है। तो एवरेज क्या होगा? Average oxidation number of oxygen minus six divided by five. Average oxidation number of oxygen समझ आया?
हाँ सर।
कि भाई टोटल में माइनस सिक्स चार्ज है और पाँच ऑक्सीजन है तो हर ऑक्सीजन पर averagely minus six by five का चार्ज है। तो ऐसे निकालना है एवरेज ऑक्सीडेशन नंबर। बट इसने तो अंडरलाइन का पूछा था, अंडरलाइन क्रोमियम था तो उसमें हमें बताने का ज़रूरत नहीं पड़ा। तो ऐसे करना है बस।
सर पीछे कुछ अलग ही आंसर
कौन सा आंसर दिया है बता मेरे को। फोर्टीन में प्लस सिक्स आंसर दिया तो है।
अच्छा सर ठीक है।
एक्सरसाइज वन पार्ट टू में बोलो।
ए थ्री का ए ऑप्शन।
ए थ्री का ए ऑप्शन,
हाँ।
ठीक है, और बोलिए। और कोई डाउट है एक्सरसाइज वन पार्ट टू में? नहीं है डाउट, ठीक है। ए थ्री में क्या बोला है? What sorry which of the following statement is true for I O two F two minus. अब सबसे पहले तो स्ट्रक्चर बनाओ। आई के ऊपर सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं बट एक माइनस आ गया तो एट हो गए। ओ टू तो डबल बॉन्ड से कनेक्ट होंगे, एफ टू ऐसे कनेक्ट होंगे। तो चार बॉन्डेड एटम है, एक है तो पाँच, मतलब एस पी थ्री डी होगा। अब एस पी थ्री डी कैसे बनूँगा मैं?
हाँ।
I F F double bond O double bond O, ऐसा ऐसा ही बनाऊँगा मैं।
हाँ सर।
सर वो ए ऑप्शन में लिखा कैसे वो समझ में नहीं आया लैंग्वेज नहीं समझ में आ रहा है।
ऑप्शन ए पहले तो पूछा है कि which of the following correct correct क्या है? The electrons are located at the corner of the trigonal bipyramidal but one of the equatorial pairs is unshared ठीक है। ये क्या है, क्या लिखा है ये?
वही समझ में नहीं आ रहा है।
किसी को समझ आ रहा है क्या? समझाओ मेरे को। वन ऑफ़ द क्या होता है? वन ऑफ़ द एक ही तो है।
सर लोन पेयर है ना उसको अनशेयर्ड बोल रहे हैं।
तो ठीक है वन पेयर को, ठीक है one of the equatorial pairs is unshared तो वन ऑफ़ द लिखने का क्या मतलब है? अनशेयर्ड तो समझ गया मैं लोन पेयर को अनशेयर्ड बोल रहे हैं, ठीक है लोन पेयर अनशेयर्ड है शेयर्ड नहीं है बॉन्ड पेयर नहीं है मतलब अनशेयर्ड है। चलो ये बात भी ठीक है electrons are located at corners of TBP corners of TBP का मतलब है कि हाँ ट्रायंगल पेन है but one of the equatorial pairs is unshared तो ये वन ऑफ़ द लिखने का कोई सेंस नहीं है यहाँ पर यार।
हाँ वो आता है। वो भी वो समझा।
एक ही है उसमें one of the क्या?
sir one of द मतलब मैं कंफ्यूज हो गया था कि ना आई का जो लोन पेयर है या फिर ऑक्सीजन के लोन पेयर की भी बात कर रहा है वो।
सर इसमें आयोडीन के मतलब पकड़ लीजिए इक्वेटोरियल में तीन लोन पेयर है उसमें से दो दो लोन पेयर उसने ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बना लिया एक लोन पेयर बस रह गया तो उसको one of the equatorial pair बोले।
ये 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 कौन सी थ्योरी हो गई भाई? मतलब एक लोन पे
नहीं नहीं वो मतलब उन्होंने जो बोला है लोन पेयर नहीं उन्होंने जो इक्वेटोरियल पेयर बोला है ना जो वो उसमें से मतलब एक डबल बॉन्ड में चला गया एक
हम्म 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 हम्म। सही बात है, सही बात है, अभी सही बोला। One of the equatorial pairs मतलब इक्वेटोरियल पेयर्स में इसने बॉन्ड पेयर और लोन पेयर दोनों बोले हैं और उनमें से एक जो पेयर है इलेक्ट्रॉन्स का वो अनशेयर्ड है, ऐसा बोलना चाह रहा है।
हाँ समझा हाँ समझा ठीक है।
समझ गया?
हाँ हाँ।
चलो ठीक है। एक्सरसाइज वन पार्ट टू में और कोई डाउट है? नहीं है। कर वर्क करके लाए हो होमवर्क ऐसे आगे?
ये।
हाँ सर किया sir.
Exercise one part three में बोलो। पार्ट थ्री में तो नहीं आना चाहिए डाउट वैसे। पार्ट थ्री में किसी को डाउट है कोई एक्सरसाइज वन पार्ट थ्री में?
Exercise two part one exercise two part one में कोई डाउट है?
सर पंद्रह वाला। उसमें मतलब उन्होंने ऑर्बिटल किसका बोला है? फॉस्फोरस की सल्फ़र का।
फिफ्टीन ठीक है। और बोलिए।
अठारह वाला का एस थ्री
एटीन का स्टेटमेंट थ्री।
हाँ एटीन में और कौन सा स्टेटमेंट थ्री
हाँ।
ठीक है। हाँ चलिए।
एटीन का स्टेटमेंट फोर है।
क्वेश्चन स्टेटमेंट फोर भी, मैं समझ गया एटीन वाला
सर और एक थर्टींथ भी।
थर्टीन भी। चलिए, और कोई डाउट तो नहीं है किसी को? यार, आज वो लड़की नहीं आई क्लास में ना, नेहा। तभी मेरे को लग रहा था कोई तो एक दो लोग कम है। हम्म थर्टीन में थर्टीन में देखो क्या बोला है। थर्टीन किसने पूछा है भाई?
सर प्रखर।
अरे यार, बहुत बहुत घटिया डाउट है। तुम मुझे बताओ, तुम्हें किसका स्ट्रक्चर नहीं पता इन चारों में से? ये स्ट्रक्चर तुमने कभी देखा ही नहीं।
सर मेनली पहले वाले में ही आ रहा है डाउट।
अरे भाई, ये स्ट्रक्चर मैंने क्लास नोट्स में बनवाया है या नहीं बनवाया?
सर मैं चेक कर लूँगा फिर मैं एक बार अगर फिर भी नहीं हुआ तो फिर मैं फिर से पूछ लूँगा।
प्रखर नोट्स पढ़ो, नोट्स नहीं पढ़ रहे तुम लोग। नोट्स पढ़ो, ए स्ट्रक्चर भी क्लास नोट्स में बनाया मिलेगा, बी भी मिलेगा, सी भी मिलेगा, डी भी मिलेगा, ठीक है? और जो डी नहीं, ए वाला ही है, ए में पेरोक्साइड लिंकेज नहीं है। पेरोक्साइड लिंकेज का मतलब समझते हो? पेरोक्साइड लिंकेज का मतलब होता है ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में ऐसा सिंगल बॉन्ड आए तो उसको बोलते हैं पेरोक्साइड लिंकेज। ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में सिंगल बॉन्ड नहीं मिलेगा। बी में मिल जाएगा, H two H two O two का एनायन है ये, सी आर ओ फाइव अभी थोड़ी देर पहले ही बनाया था, एच एन ओ फोर में भी तुम्हें पेरोक्साइड लिंकेज मिल जाएगा। पेरोक्साइड लिंकेज ए में ही नहीं मिलेगा। स्ट्रक्चर देखो, इतनी सारी वो स्ट्रक्चर मैंने बनवाई है, वो किस लिए बनवाई है उसको याद रखना है, ऐसे देखने के लिए थोड़ी बनवाई है वो। याद नहीं रखोगे तो कोई मतलब थोड़ी है बनवाने का। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन में क्या बोला है? हाँ, the percentage of S character in the orbital forming P S bond. हाँ, इसमें क्या क्या दिक्कत थी, क्या बोला था?
सर इसमें मतलब किसका एस कैरेक्टर पूछा है? फॉस्फोरस का कि सल्फ़र का?
ऐसा ही स्ट्रक्चर बनेगा, सही बनाया मैंने।
हाँ सर।
हाइब्रिडाइजेशन ऑफ फास्फोरस कितना आ रहा है?
S P three.
S P three. Hybridization of sulphur कितना आ रहा है?
अरे हाँ दोनों same दोनों सेम ही है सॉरी हाँ बराबर है।
sp3 क्वेश्चन नंबर 18 में देखो 18 वाले क्वेश्चन में है ना स्टेटमेंट के अंदर दिक्कत क्या है मैं तुम्हें बताता हूँ। 18 वाले क्वेश्चन में है ना हम लोग सारे स्टेटमेंट को जज नहीं कर सकते। देखो स्टेटमेंट वन तुम बता सकते हो क्या क्या होगा? स्टेटमेंट वन तुमसे हो गया होगा
हाँ।
कि वो ट्रू है, ठीक है स्टेटमेंट वन तुमसे हो गया।
हाँ सर।
स्टेटमेंट टू तुमसे हुआ या नहीं हुआ?
हाँ। हाँ सर।
स्टेटमेंट टू हो गया होगा हाइपोक्लोरस एसिड का एनहाइड्राइट तुमने बना लिया होगा।
हाँ।
तो तुमने देखा होगा यस ये भी ट्रू आ रहा है। स्टेटमेंट थ्री और फोर में दिक्कत बोली। स्टेटमेंट थ्री देखो क्या है। As the electronegativity of central atom in a molecule having same hybridization and same terminal atom increases, the bond angle increases. अब देखो, बहुत सारी इसमें दिक्कतें हैं। क्या? As the electronegativity of central atom in a molecule having same hybridization hybridization state and same terminal atom increases, the bond angle increases. अब देखो, इसमें क्या है? बॉन्डेड एटम भी सेम है। ऐसा ही बोला ना टर्मिनल एटम भी सेम है। ठीक है?
हाँ।
तो इसने बोला इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी बढ़ने के साथ साथ बॉन्ड एंगल बढ़ता है। हाँ तो क्या हुआ? बढ़ता तो है।
फॉल्स दिया है।
फॉल्स दिया है। अरे अच्छा यही दिक्कत है। स्टेटमेंट फोर में क्या बोला था? Heteronuclear AB bond length decreases the difference electron value decrease अच्छा हाँ वो एस फोर में दिक्कत थी, समझ गया। मेरे को याद आता है ना धीरे धीरे तो मैं हाँ एस थ्री में देखो क्या बोला है। फॉल्स कैसे दिया है भाई ये? क्या दिक्कत है इसमें? हम्म देखो हम लोग है ना एग्जांपल लेते हैं जैसे। क्या एग्जांपल ले सकते हैं इसका?
N F three P F three
नहीं, ऐसा नहीं। देखो, इसमें देखो दिक्कत क्या है। इसने बोला है, क्या मैं इसका एक एग्जांपल ये भी मान सकता हूँ क्या?
हाँ।
ये ये इसे कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है क्या? कर रहा है ना कंडीशन को तो सेटिस्फाई इसने लोन पेयर वगैरह उन सब की तो बात नहीं करी है। As the electronegativity of central atom increases, molecule having same hybridization hybridization same है हाँ सेम है sp3 sp3 क्या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज हो रहा है? हाँ इंक्रीज हो रहा है सेंट्रल एटम का। आ, फिर इसने बोला है टर्मिनल एटम सेम है टर्मिनल एटम सेम है सेम टर्मिनल एटम इंक्रीजेस तो बॉन्ड एंगल इंक्रीजेस तो यहाँ पर तो बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 28 मिनट है यहाँ पर तो क्या है उससे थोड़ा कम है।
हाँ।
समझ गए?
हाँ।
तो इस अकॉर्डिंग एस थ्री मेरा हमेशा सही नहीं होगा, एकदम हार्ड स्टेटमेंट नहीं है ये। इसमें हमें सारी चीज़ें कंसिडर करनी पड़ेगी नंबर ऑफ़ लोन पेयर वगैरह, ये सब चीज़ें भी देखनी पड़ती है। एस फोर अब एस फोर में शायद वो दिक्कत जो मेरे को याद आ रही थी, क्या? कि है ना फॉर
वो सर मेरे को डाउट था कि ए और बी ना वो लोग ने बोला है सिमिलर साइज़ का लेने को इन ऑल कंपाउंड तो ऐसा तो कोई एग्जांपल
हाँ हाँ मैं ना हाँ ऐसा तो कोई एग्जांपल होता ही नहीं है। तो हम इस स्टेटमेंट को जज नहीं कर सकते। बट क्या मैं इन तीन स्टेटमेंट के बिहाफ पे एबीसीडी में मेरे आंसर निकाल सकता हूँ क्या?
हाँ हाँ हाँ।
हाँ तो उस हिसाब से आएगा। बाकी स्टेटमेंट फोर को हम बता नहीं सकते। बाकी कोई कोई है ऐसा जो मेरे स्टेटमेंट फोर को ट्रू बोल सकता है कि हाँ सर, हर केस में ट्रू है? तो फिर ठीक है, हमें भी ज्ञान की और ज़्यादा प्राप्ति हो जाएगी। इसमें बोला है for heteronuclear diatomic bond length decreases in the difference electronegativity increase consider A B of similar size मतलब अजीब ही मतलब स्टेटमेंट है, क्या बोलना चाह रहा है समझ नहीं आ रहा।
तो ए भी अगर सिमिलर साइज़ का नहीं लिखा रहता ना तो हम लोग बोलते थे कि हाँ मतलब होता है ऐसा।
हाँ हाँ हाँ। वही ना ए और बी सिमिलर साइज़ के हैं और उसमें तुमने फिर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस भी बढ़ाना है तो वो कैसे पॉसिबल है? तो बाकी हम तीन स्टेटमेंट को इजीली जज कर सकते हैं।
तो स्टेटमेंट फोर गलत है ना?
अब यार गलत सही को हम पता नहीं, बोल नहीं सकते कुछ ऐसे। गलत मैंने नहीं बोला, मैंने बोला हम बता नहीं सकते, अब क्या, कैसे बताएँगे? गलत सही कुछ नहीं बोला मैंने।
हाँ ठीक है।
एक्सरसाइज टू पार्ट
सर बस वो सिमिलर साइज वाला पार्ट हटा दूँ मैं और मैं बोलूँ कि अगर इलेक्ट्रॉनिक डिफरेंस बढ़ रहा है तो बॉन्ड लेंथ डिक्रीज तो करता ही है ना।
हम्म।
हाँ तो भी करेगा ना?
हाँ तो वही तो चीज़ है ना, मैं मैं वही दिक्कत ही यही है consider A B of similar size अब स्टेटमेंट में सारी चीज़ लिखी है तो सबको देखना पड़ेगा ना, मैं हटाना क्यों है मेरे को?
हाँ।
तो वो बस वही दिक्कत वही है कि अब इसने लिख दिया कंसिडरिंग this तो क्या, कैसे मैं कंसिडर करूँ? इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ, हम बता नहीं पा रहे अब कुछ। बाकी अगर हटा दो तो ठीक है। एक्सरसाइज टू पार्ट टू में बोलो।
वन का एफ और जी।
वन का एफ़ जी और बोलो। वन का एफ़ जी के अलावा और कोई डाउट है तो बताइए। नहीं है। वन में क्या बोला है? Find the number of हम्म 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 क्या दिक्कत है? कौन बोल रहे हो तुम?
सर मुतासिम बोल रहा हूँ मुझे ये जानना था कि हम कैसे पता चलेगा कि बैक बॉन्डिंग हो, हो, हो के उसका हाइब्रिडाइजेशन चेंज होता है कि मतलब प्लेनर बनता है।
अच्छा अच्छा ये तो वही क्वेश्चन है जो तुम तुम थोड़ी देर पहले कल परसों तो कोई तो तुम ग्रुप पे डिस्कस कर रहे थे, है ना?
हाँ।
देखो जनरली है ना जनरली ऐसे तो बैक बॉन्डिंग मतलब आ, अच्छा तुम यही बोलना चाह रहे हो ना कि सीएल नाइट्रोजन के नाइट्रोजन को दे देगा। पता नहीं कुछ तो एफ़ में ही दिक्कत है या जी में भी दिक्कत है?
एफ और जी दोनों में।
हम्म एफ़ और जी तो ये दोनों ऐसे होंगे। अब दिक्कत क्या है? क्या दिक्कत दिक्कत बोलो चलो।
नाइट्रोजन के पास लोन पेयर क्लोरीन के पास नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है क्लोरीन में फ्री ऑर्बिटल है।
हम्म और एफ़ सी एल में भी यही बात है।
हाँ उसमें तो वैसे दोनों है पीसीएल में फॉस्फोरस के पास भी फ्री ऑर्बिटल है।
हम्म हम्म हम्म। I think है ना मतलब मेरे हिसाब से तो ऐसे बैक बॉन्डिंग होना नहीं चाहिए। मतलब बैक बॉन्डिंग के लिए मतलब बैक बॉन्डिंग के लिए कोई ड्राइविंग फोर्स नहीं है ना। जैसे है ना बोरोन वाले केस में हम लोग बैक बॉन्डिंग कर रहे थे, वहाँ पर हमारे पास एक ड्राइविंग फोर्स था। क्या ड्राइविंग फोर्स था?
Incomplete octet.
हाँ बोरॉन का इनकम्प्लीट
इनकम्प्लीट बोरोन का इनकम्प्लीट ऑक्टेट था, है ना? और या फिर हमने वो सिलिकॉन वाले केस में देखा तो जैसे कुछ स्पेसिफिक केस है उसमें हम लोग बात कर सकते हैं बैक बॉन्डिंग की। ऐसे तो फिर तुम्हें कहीं भी कुछ भी मिलेगा तुम बैक बॉन्डिंग कर दोगे कि नाइट्रोजन है क्लोरीन का ये है बैक बॉन्डिंग कर दो तो ये तो प्लेनर हो गया। तो वैसा मेरे हिसाब से तो नहीं होगा। मतलब जो स्पेसिफिक केस हम लोग पढ़ते हैं बस उसी में ही बात करते हैं बैक बॉन्डिंग की। बाकी ऐसे बैक बॉन्डिंग बोलना मेरे को तो लगता नहीं कि यहाँ पर ऐसे बैक बॉन्डिंग हो जाएगा। एनसीएल थ्री में एसपी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है पीसीएल थ्री में भी एसपी थ्री है।
ठीक है सर वो याद रख लूँगा।
सर ये फास्फोरस में ना मतलब empty d orbital back bonding नहीं होगा ना कभी भी क्योंकि उसका ऑक्टेट कंप्लीट है ना।
sir
ऐसे देख सकते हैं ना।
हाँ मतलब वही वही चीज़ मैं बोल रहा हूँ। हाँ कोई और भी कुछ बोल रहा था?
सर इसमें मैं ऐसा सोच सकता हूँ कि मतलब बी सी एल अरे बी सी एल थ्री में क्लोरीन का जो पी ऑर्बिटल था और बोरॉन का बोले तो मतलब दोनों पैरेलल थे मतलब जैसे हम बेंजीन में बोलते हैं ना सब एक ही प्लेन में थे परपेंडिकुलर टू the plane थे।
हम्म हम्म हम्म।
तो इसमें एन सी एल थ्री तो मतलब एस पी थ्री है तो उसमें शायद दोनों के पी ऑर्बिटल कभी ऐसे प्लेन में ऐसे आ नहीं सकते पैरेलल।
हम्म हम्म। हम्म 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 सही बात है। जैसे हम लोग रेजोनेंस में भी बोलते हैं कि पैरेलल पी ऑर्बिटल्स होने चाहिए। सेम बैक बॉन्डिंग में भी वैसा ही केस होता है कि पैरेलल पी ऑर्बिटल होने चाहिए। मतलब एक appropriate
सर तो फिर वो N S I C H three thrice वाले में भी तो वैसा ही होता है।
कैसा?
हम्म। हाँ कैसा बोलो?
मैं बोल रहा हूँ इसमें वो फिर अप्लाई नहीं होगा इसमें भी कहाँ सेम प्लेन में। मतलब ये भी एनसीएल थ्री जैसा ही केस है ना।
कैसे बत... रुको एक सेकंड। हाँ बोलो।
हाँ मैं वो बोल रहा हूँ कि जो अभी बोल रहे थे हम सेम प्लेन में होने की बात तो फिर इधर तो अप्लाई नहीं होगी उस हिसाब से इधर होता है बैक बॉन्डिंग।
हम्म हम्म हम्म। तो कैसे नहीं है मतलब सेम प्लेन में? क्यों तुम ऐसा बोल रहे हो?
सर फिर वही मैं बोल रहा हूँ कि एनसीएल थ्री में भी वैसा नहीं है मैं
देखो इसका एग्जैक्ट मुझे फॉर्मूला बताओ वापस से। क्या बोलते थे हम लोग? एक तो होता था एन क्या? S I
H three whole thrice.
C H three whole thrice या एस थ्री होल थ्राइज ऐसा कुछ ना?
हाँ हाँ।
यही होता था और एक होता था N C H three C H three C H three ऐसा?
नहीं।
रुको मैं बना ही देता हूँ। N S I H three S I H three S I H three ऐसा होता था, ठीक है? यही है? बोलो।
हाँ सर ठीक है।
अब हम लोग बोलते थे इसमें सिलिकॉन के पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है तो ओवरलैपिंग होगा, इधर कार्बन के पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है तो ओवरलैपिंग नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पर तुम लोग क्या बोलना चाह रहे हो कि वैसे देखो ना लॉजिक के अकॉर्डिंग वो बात भी सही है मतलब ओवरलैपिंग के लिए अप्रोप्रिएट डायरेक्शन में हमें ऑर्बिटल मिलने चाहिए, तभी हम लोग सिग्निफिकेंट सिग्निफिकेंट बैक बॉन्डिंग बोलेंगे, ठीक है। जैसे हम लोग बोलते हैं कि बी एफ थ्री में सिग्निफिकेंट बैक बॉन्डिंग होती है बट बी आई थ्री में सिग्निफिकेंट बैक बॉन्डिंग नहीं होती, क्योंकि जो हमारा एनर्जी है, एनर्जी का डिफरेंस भी बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। बी आई में आयोडीन का फाइव पी, बोरोन का टू पी के साथ ओवरलैप होना तो एक सिग्निफिकेंट बैक बॉन्डिंग नहीं हो पाती है, ठीक है। अब इधर हम लोग देखें तो इधर डी है, ये भी थर्ड पीरियड से सिलिकॉन भी और क्लोरीन भी थर्ड पीरियड से ही है, तो दोनों में थ्री डी थ्री डी रहेगा। आ, इधर तीन लोन पेयर एक बॉन्ड बनाया, तो यहाँ पर भी एस पी थ्री है, ये भी एस पी थ्री है। हम्म बात तो सही है। अभी अगर यहाँ से और सोचे तो क्या सोच सकते हैं?
सर उसको एक्सपेरिमेंटली याद ही रख देते हैं कि इनमें होता है और इनमें नहीं होता।
नहीं, वो तो ठीक है ही, वो तो ऐसा ही होता है, क्योंकि हम लोग ऐसे ऐसे बैक बॉन्डिंग के केस देखने जाए तो फिर तो पता नहीं, फिर हम जगह, हर जगह बैक बॉन्डिंग करवाने का सोचेंगे कि जहाँ भी हमको एक के पास लोन पेयर मिला और कहीं भी थ्री थर्ड पीरियड उससे ज़्यादा का कंपाउंड मिला, हम तो सीधा बैक बॉन्डिंग की तरफ़ चले जाएँगे कि हाँ भाई बैक बॉन्डिंग करवा दो, ठीक है?
सर तो फिर सेंट्रल एटम से टर्मिनल एटम पे कभी भी बैक बॉन्डिंग नहीं बोलते ना हम लोग?
हाँ मतलब ऐसा केस है कि मतलब मेरे हिसाब से तो जो सिग्निफिकेंट जैसे हमारे पास एक फिक्स्ड एग्जांपल्स होते हैं, जैसे हमने देखा बोरेक्स के एनायन में हमने बैक बॉन्डिंग देखी, जैसे एन वाले इसमें देखी तो एक सिग्निफिकेंट है कि हाँ भाई इसमें हम लोग देख लेते हैं। वैसे मेरे हिसाब से NCl3 PCl3 में मैंने तो कभी देखी नहीं बैक बॉन्डिंग होता हुआ तो I think जैसे याद रखें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि हम नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, ठीक है, क्लोरीन के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है तो अगर इधर बैक बॉन्डिंग हो सकता है, प्रैक्टिकली ऐसा देखा हो कि बैक बॉन्डिंग इतनी सिग्निफिकेंट नहीं होती होगी, इसलिए नहीं बताते हम लोग।
सर वही रीजन है शायद कि ऑर्बिटल सेम प्लेन में नहीं है इसलिए नहीं हो रहा है।
ठीक है हाँ रीजन तो वही है, ऑर्बिटल सेम प्लेन में नहीं होता है, अप्रोप्रिएट डायरेक्शन में ओवरलैपिंग होगी तभी हम कंसिडर करेंगे। अब हम इसको सोच नहीं पा रहे थ्योरेटिकली पेन पेपर पे ही कैसे नहीं होगा ये, है ना, बस यही दिक्कत आ रही है।
और एक सर रीजन ये हो सकता है कि two P two P overlapping ज़्यादा मतलब ये एफिशिएंट
हाँ वो तो ठीक, वो तो हर हर केस में होता ही है। हमने वीबीटी में भी ऐसा पढ़ा है कि अगर एनर्जी ऑफ़ ऑर्बिटल सेम या नियरली सेम होगा तो एक्सटेंट ऑफ़ ओवरलैपिंग बहुत ज़्यादा होगा, वैसा भी सीन होता है, ठीक है। बाकी अगर मेरे को कहीं दिखेगा सॉलिड रीजन तो मैं बताऊँगा तुमको, ठीक है। और कोई डाउट है एक्सरसाइज टू पार्ट टू में? बोलो। एक्सरसाइज टू पार्ट थ्री में बोलो।
सर उसका सिक्स का ऑप्शन ए।
सिक्स का ऑप्शन है और बस। सिक्स के ऑप्शन ए में क्या बोला है? Borax at boron atom present in two different oxidation state and it differ by one. तो बोरेक्स के एनायन का स्ट्रक्चर बनाओ ना, B four O five O H four two minus. Borax का एनायन या बोरेक्स एक ही बात है, क्योंकि बस ये एनायनिक फॉर्म है, स्ट्रक्चर वो ऑक्सीडेशन नंबर तो सेम ही रहेगा।
सर वो एक पे नेगेटिव चार्ज, दो पे नेगेटिव चार्ज आता है, उससे फर्क नहीं पड़ेगा कुछ?
एक सेकंड रुको, मैं स्ट्रक्चर बना देता हूँ पहले, फिर हम लोग देखते हैं। सही बनाया ना स्ट्रक्चर, यहाँ पर माइनस वन है बस। अब ऑक्सीडेशन नंबर की बात करें ना, ऑक्सीडेशन स्टेट, तो ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लो। यहाँ पर कितना आएगा? प्लस थ्री ठीक है? यहाँ पर कितना आएगा? Plus one plus one plus one plus one ठीक है? और माइनस वन इस पर ऑलरेडी फॉर्मल चार्ज था तो यहाँ पर भी ऑक्सीडेशन नंबर तो इसका प्लस थ्री ही है। ये कैसा ऑक्सीडेशन नंबर निकाला? मेरे को समझ आया तुम्हें?
तो वो जहाँ पे नेगेटिव चार्ज है वहां का नहीं समझ आया।
नहीं समझ आया ना? देखो, मैं पहले इधर वाले का समझाता हूँ। इधर ऑक्सीजन बोरोन में बॉन्ड है सिंगल बॉन्ड तो इस बॉन्ड की वजह से बोरोन पे प्लस वन आएगा। ऐसे ही इस बॉन्ड की वजह से भी बोरोन पे प्लस वन आएगा। ऐसे इस बॉन्ड की वजह से भी बोरोन पे प्लस वन आएगा तो ओवरऑल बोरोन पे प्लस थ्री हो गया।
हाँ सर।
बोलो। अब ऐसे यहाँ पर देखो, चार ऑक्सीजन है, चार ऑक्सीजन बोरोन ऑक्सीजन बॉन्ड है तो सभी पे चार प्लस वन आ गए।
हाँ सर हाँ।
बोलो।
हाँ हाँ।
हाँ।
तो टोटल प्लस फोर हो गया और एक माइनस वन ऑलरेडी था ही तो बोरोन तो प्लस थ्री में ही है ना, सभी को ऐड ही तो करते हैं।
अच्छा हाँ हाँ ठीक है।
तो डिफरेंस नहीं है कुछ, दोनों का बोरोन में प्लस थ्री में ही एग्जिस्ट करेगा, बोरोन प्लस टू या प्लस फोर में कभी जाता भी नहीं है। और कोई
सर ऐसा नहीं देख सकते कि ऑक्सीजन पे ऑक्सीडेशन स्टेट होता है मतलब माइनस टू होता है ना? हाँ और ऑक्सीजन ऑक्सीजन पे माइनस टू होता है हाइड्रोजन पे प्लस वन होता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो एक प्लस वन एक माइनस वन वहां से आया तो यहाँ से एक प्लस वन आया।
हम्म हम्म।
और ऑक्सीजन एक और बॉन्ड बना रहा है ना और माइनस टू और एक बोरॉन की वजह से शेयर कर रहे तो प्लस वन तो यहाँ पे और एक प्लस वन आया।
अरे मतलब क्या बोलना चाहते हो? जैसे देखो
ऑक्सीजन पे जनरली माइनस टू होता है ना ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल हिसाब से।
हाँ तो मैं स्ट्रक्चर से हमेशा करेक्ट आएगा। अब देखो, इस बॉन्ड की वजह से, इस बॉन्ड की वजह से रेड कलर से बना रहा हूँ, ये बॉन्ड की वजह से बोरोन पे प्लस वन गया तो ऑक्सीजन पे माइनस वन क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन के पास आ गया ना, क्योंकि oxygen is more electronegative same ऐसे ही इस बॉन्ड की वजह से इस बोरोन पे प्लस वन और इस ऑक्सीजन पे माइनस वन तो ऑक्सीजन पे ओवरऑल क्या हुआ?
हाँ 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 ठीक। माइनस टू हाँ ठीक है।
ठीक है? और कोई दिक्कत है एक्सरसाइज टू पार्ट थ्री में? एक्सरसाइज टू पार्ट फोर में बोलो। पार्ट फोर में नहीं है दिक्कत, ठीक है। Exercise three part one
sir उसका फोर।
पार्ट वन में एक्सरसाइज थ्री पार्ट वन में।
जी सर।
फोर, ठीक है। और और कोई दिक्कत है? नहीं है, ठीक है। फोर में क्या बोला था? Correct order of hybridization of central atom is this NH3 PCl5 BCl3 देख
Sir वो सडनली वो लोग डीएसपी में क्यों चले गए वो मुझे समझ नहीं आया।
अच्छा देखो तुम्हें ना एक चीज़ मैं बता देता हूँ, एक तो तुम्हें ना कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में दो तरह के हाइब्रिडाइजेशन पढ़ोगे, एक तो DSP2 और एक D2sp3 तुमने पहले भी नाम सुने होंगे, है ना? सुने ऐसे नाम DSP2 और D2sp3 ठीक है।
हाँ सर।
इसमें डी पहले क्यों लिखते हैं, है ना?
हाँ सर वो स्लिप
कभी ऐसा तुमने नाम नहीं सुना होगा DSP3 ये नहीं सुना होगा कभी, है ना?
नहीं।
हमेशा ये sp3d ही रहता है, है ना? अब देखो डी आगे और पीछे लिखने का क्या सेंस होता है? अगर डी पहले लिखा है मतलब डी इनर ऑर्बिटल
डीएस
इनरी हाँ
वाला है।
इनर ऑर्बिटल से बना।
डीएसपी थ्री पॉसिबल है ना कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में?
DSP3 possible है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में, ऐसा? हाँ पॉसिबल है, सही बात है, बट मैं बोल रहा हूँ तुमने कभी सुना नहीं होगा, क्योंकि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में हम दो ही कोऑर्डिनेशन नंबर के बारे में बात करते हैं।
हाँ कोई तो आयरन वाला एग्जांपल F E C O फाइव शायद।
हाँ हाँ, कोऑर्डिनेशन नंबर फाइव पॉसिबल है, सही बात है, मैं बोल रहा हूँ तुमने नहीं सुना होगा क्योंकि हम पढ़ते नहीं है ना वो।
उसमें डीएसपी हाँ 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 हाँ।
हाँ तो अब देखो डी अगर अंदर वाला है तो पहले लिखते हैं, बाहर वाला है तो बाद में लिखते हैं, ठीक है। अब है ना देखो क्वेश्चन में क्या होता है, तुम्हारा डाउट ठीक है, तुम्हारा डाउट ठीक है, बट हमें क्या होता है कभी कभी चार ऑप्शन को टिक करने के लिए कभी कभी कॉमन सेंस का भी यूज करना होता है। अभी चार ऑप्शन दे दिए, अब तुम्हें पता है कि BCl3 sp2 है, NH3 sp3 है, अब PCl5 तुमने क्या पढ़ा है sp3d, जो कि शायद कोई ऑप्शन में नहीं है, नहीं है ना,
हाँ सर नहीं है।
भी ठीक है, फिर बी ऑप्शन हमें टिक करना ही पड़ेगा। बाकी DSP3 का सेंस यही है कि डी इनर ऑर्बिटल वाला होना चाहिए, अंदर वाला डी अगर यूज होता है तो हम DSP3 लिखते हैं। तुम चाहो तो PCl5 को लिख के देख लो। PCl5 क्या होता है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D ten, फिर आगे क्या होगा फोर पी थ्री, ऐसा टेन टेन ट्वेंटी। ये ज्यादा लिख दिया मेरे को लग रहा है जोश जोश में मैंने,
सर फॉस्फोरस थर्ड पीरियड का है।
हाँ वही ना, मेरे को भी ऐसा लगा मैंने ज्यादा लिख दिया। यहाँ पर आ गया ना, बस खत्म हो गया इतना। और थ्री डी आगे जीरो है, बोलो
हाँ सर।
तो फास्फोरस में डी अंदर वाले ऑर्बिटल का है या बराबर में बाहर वाले का है?
अंदर वाले का तो नहीं है ना, इतना तो समझते हो, अंदर वाले का तो नहीं है।
हाँ नहीं है।
तो बस फिर डी एस पी थ्री नहीं होगा, इन्होंने बस वैसे ही कंफ्यूज करने के लिए लिख दिया है तो उस अकॉर्डिंग हम बस बी ऑप्शन कॉमन सेंस से टिक कर सकते हैं। अंदर वाले ऑर्बिटल का डी नहीं है, बाहर वाले का ही डी होता है तो वो एस पी थ्री डी ही होगा। तो फिर अगर हमें चार ऑप्शन में ज़बरदस्ती कोई टिक करना हो तो उसी हिसाब से हम लोग बी ऑप्शन टिक कर सकते हैं।
सर उन्होंने तो S P D S P three दिया हुआ है ना।
हाँ हाँ तो मैं बोल तो रहा हूँ, मैंने कब मना करा है? मैं बोल रहा हूँ कि sp3 तुम्हें पता पड़ गया फ़र्स्ट का लास्ट का sp2 पता पड़ गया। इसका तुम्हें क्या पता है sp3d but option में dsp3 दिया है तो मैं बोल रहा हूँ कॉमन सेंस से अब हमें चार में से एक ऑप्शन टिक करना पड़े, ज़बरदस्ती भी टिक ही करना है तो उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ।
हाँ हाँ।
बाकी बाहर वाला डी यूज़ होगा, अंदर वाला डी नहीं होगा।
डी एस पी थ्री अलग से भी रहता है ना?
हाँ कोऑर्डिनेशन नंबर फाइव में होता है वो, मैंने बताया था तुम्हें बट हम लोग कोऑर्डिनेशन नंबर में भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जिसको बोलते हैं, उसमें चार, दो ही कोऑर्डिनेशन नंबर हम लोग जनरली पढ़ते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर फोर और सिक्स बाकी होता तो है कोऑर्डिनेशन नंबर फाइव इसके अलावा और कोई डाउट है एक्सरसाइज थ्री पार्ट वन में? नहीं है है ना? एक्सरसाइज थ्री पार्ट वन में नहीं है कोई doubt exercise three part two offline में बोलो पहले, क्योंकि दोनों इसमें ऑफलाइन में बोलो पहले। Exercise three part two offline में कोई डाउट है?
सर एसीटोनाइट्राइल का सिर्फ़ स्ट्रक्चर बता दीजिए।
इसका?
एसीटोनाइट्राइल।
एसीटोनाइट्राइल आई थिंक यही होना चाहिए। चेक कर लेना एक बार। एसीटोनाइट्राइल यही होता है क्या?
हाँ sir.
C H three C double bond हो ऐसा नहीं होगा ना कुछ?
नहीं नहीं नहीं। एसीटो का मतलब सिंपल दो कार्बन है नाइट्राइल का मतलब सीएन ग्रुप है।
अच्छा हाँ ठीक है।
आ, और एक ऑनलाइन में बताइए ऑनलाइन में कोई डाउट है?
सर एक ही है ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मिला।
एक ही है मतलब?
एक्सरसाइज थ्री पार्ट टू एक ही ऑनलाइन ऑफलाइन नहीं है।
हाँ हम लोग ने एक ही दिए।
ठीक है कोई बात नहीं वैसे भी इतने खतरनाक कुछ नहीं। तो कोई डाउट है ऑफलाइन में बोलो? नहीं है? ठीक है। संडे को तुम्हारे टेस्ट है क्या? नहीं है संडे को टेस्ट मैंने पहले ही पूछा था। कोई क्लास है संडे को?
हाँ सर एडीएस सर का लंबा वाला डिस्कशन वाला क्लास है।
हाँ सर।
अरे यार एक तो एडीएस सर जीने नहीं देंगे तुमको।
केमिकल बॉन्डिंग थ्री के अंदर है ना, हमें होमवर्क करके लाना है केमिकल बॉन्डिंग थ्री में। अब एडी सर का क्लास है, इसलिए ज़्यादा होमवर्क नहीं दूँगा। केमिकल बॉन्डिंग थ्री हमने पढ़ तो लिया है ना, मैं होमवर्क तो दे रहा हूँ।
हाँ सर पढ़ लिया।
एक्सरसाइज वन कंप्लीट ठीक है? चलो, अब हम लोग पढ़ना स्टार्ट कर मार्को ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक घंटा हो गया डिस्कशन करते हुए। देखो लास्ट लेक्चर में मैंने एमओटी तुम्हें पढ़ा रहा था और एमओटी में मेजर मेजर एमओटी का सारा पोर्शन मैंने पढ़ा दिया था। फिर मैंने बोला था मैं एक आयनाइजेशन एनर्जी का एक कॉन्सेप्ट समझाऊँगा एमओटी से, है ना? बस एक कॉन्सेप्ट वो बता देता हूँ और एक एसपी मिक्सिंग बता देता हूँ, फिर हमारा एमओटी खत्म हो जाएगा, ठीक है? तो एक आयनाइजेशन एनर्जी का कॉन्सेप्ट मैं तुम्हें बता देता हूँ। क्या कॉन्सेप्ट होता है आयनाइजेशन एनर्जी का एमओटी से? हो सकता है कभी ना कभी वो तुम्हारे काम आ जाए, बट ठीक है, एक बार बताएँगे तो उससे तुम्हें कुछ आइडिया ज़्यादा लगेगा कि हाँ एमओटी से हम लोग और क्या क्या चीज़ें सोच सकते हैं। तो जैसे नोट नोट डाल के मैं बता रहा हूँ पॉइंट नंबर वन जैसे सपोज़ करो एन टू के मैं बात करता हूँ। एन टू में हम लोग क्या बोलते हैं? एन टू की बात कर रहा हूँ तो सारी चीज़ें फिर एक साथ ही बता देता हूँ। टोटल इलेक्ट्रॉन फोर्टीन होता है। तो हम क्या बोलते हैं? Sigma one s two sigma star one s two sigma two s two sigma star two s two pi के दोनों two p x two p y में टू टू ठीक है? फिर sigma two p two z फिर पाई के दोनों स्टार वाले टू पी एक्स वाले भी और टू पी वाई वाले भी, जिनमें ज़ीरो ज़ीरो है, ठीक है? चलो इतने में हो गया हमारा काम, है ना? अब देखो, वन टू थ्री यहाँ पे टू नहीं लिखा। One two three four five six seven fourteen electron fill कर दिया ना? इन दोनों को मिला के एक और नाम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? के के सुना होगा तुमने? नहीं सुना क्या?
नहीं सर
के
नहीं नहीं सर।
नहीं सुना।
आ, सर एनसीईआरटी में लिखा था हम भूल गया मैं।
नहीं सर।
हाँ कहीं ना कहीं तुम देखोगे इन दोनों को के के भी बोलते हैं। वो शेल होता है ना K shell L shell M shell उसके हिसाब से इसको के के बोलते हैं क्योंकि फ़र्स्ट शेल है वन एस है, इसलिए के के भी बोल देते हैं। अब देखो, अगर यहाँ पर अगर मैं बॉन्ड ऑर्डर निकालू तो तुम निकाल लेना बॉन्ड ऑर्डर थ्री आएगा। थ्री बॉन्ड ऑर्डर का मतलब कौन कौन से बॉन्ड है? पाई सिग्मा के अकॉर्डिंग बात करें तो।
दो पाई एक सिग्मा।
मतलब ऐसे देख लेते हैं कि देखो कि ये इससे कैंसिल हो गया टू एस टू स्टार इससे कैंसिल हो गया, ठीक है? तो अगर हम लोग बात करें बॉन्ड ऑर्डर की तो सिक्स इलेक्ट्रॉन बचे हैं बॉन्डिंग में, एंटी बॉन्डिंग में कुछ नहीं बचा बाय टू तो बॉन्ड ऑर्डर थ्री आया मतलब एक सिग्मा दो पाई। देख पा रहे होंगे एक सिग्मा दो पाई?
Yes sir.
इसको हम लोग बोलते हैं हाईएस्ट ऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, इसको बोलते हैं lowest unoccupied molecular orbital. Sigma two P two Z में क्या है? हाईएस्ट ऑक्यूपाइड है, सबसे ज्यादा एनर्जी का यही है जिसमें इलेक्ट्रॉन है, और पाई स्टार वाले सबसे कम एनर्जी के वही है जिसमें इलेक्ट्रॉन नहीं है, ठीक है। अब मैं तुम्हें कॉन्सेप्ट बताता हूँ जो मैं बताना चाह रहा हूँ। उसके लिए ना मैं इसका एक <coughs> एमओ डायग्राम भी ड्रॉ कर देता हूँ जो एनसीईआरटी में बहुत अच्छे से लिखा होता है, और एनसीईआरटी वाले उसको बड़ा पूछते भी है, मतलब बोर्ड वोर्ड के अंदर है ना। तो मैं तुम्हें बताता हूँ कैसा ऐसा होता है एनसीईआरटी में कि भाई इधर ऐसा है, अब है ना ये वन एस है, ये वन एस है, वन एस वन एस देखो एन और एन, एन और एन मिलकर एन टू बना रहे हैं, तो इधर एक एन का एटॉमिक ऑर्बिटल, इधर दूसरे एन का एटॉमिक ऑर्बिटल, वन एस और वन एस दोनों मिलेंगे तो क्या बनेगा, चार इलेक्ट्रॉन आए, चारों फिल कर दो, जो नीचे वाला होगा वो सिग्मा वन एस होगा और जो ऊपर वाला होगा जो सिग्मा स्टार वन एस होगा, है ना। ऐसे फिर टू एस की बारी आएगी, तो इधर two S, one S two, two S two, ऐसा होता है नाइट्रोजन में, one S two, two S two, then two P three, तो टू पी थ्री पर हम रुक जाएँगे। दो इलेक्ट्रॉन अगेन, इधर बनेगा सिग्मा स्टार टू एस, यहाँ पर बनेगा सिग्मा टू एस, ठीक है। अब ऊपर जाएँगे लास्ट, लास्ट हम लोग बात करते हैं, देखो क्या, sigma one S two, two S two, two P three, तो टू पी थ्री में ऐसे होगा एटॉमिक ऑर्बिटल, टू पी एक इधर एक एन का, इधर टू पी दूसरे एन का, ठीक है। अब इसमें देखो इसमें कैसा बनेगा एनर्जी ऑर्डर, ऐसा होगा। हम्म, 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 उल्टा लिख दिया मैंने थोड़ा सा। इसके बाद पहले पाई वाला आता है ना, पाई वाले में वापस गलत बना दिया मैंने। देखो sigma two, star two S के बाद पहले पाई आता है, तो पाई के दो ही आते हैं, मैंने तीन लिख दिए, पाई के दो आएँगे, फिर एक आएगा, फिर अगेन पाई वाला आएगा। ये, ये बना तो सकते हो ऐसा, बोलो।
हाँ सर।
इसको बोलते हैं sigma two P Z, sorry sorry sorry, sigma two P Z नहीं, सिग्मा टू पी जेड तो कौन सा है, ऊपर वाला है। ऊपर वाले को बोलते हैं सिग्मा टू पी जेड, नीचे वाला क्या है, pi two P X equal to pi two P Y, है ना। अब देखो one two three four five six, six electron यहाँ फिल हो गए, है ना। अब ऊपर वाले क्या बन गए, pi star two P X equal to pi star two P Y, और इसके ऊपर वाला है sigma star two P Z. और नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो एनर्जी बढ़ रही है या घट रही है?
बढ़ रही है।
बढ़ रही है ना? अब मेरा क्वेश्चन क्या है? मेरा question is ionization energy of N2 और आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ़ N किसमें से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है? इसको देख के बताना है। आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ़ N2 और आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ़ N किसका आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा है?
एन टू का।
क्यों?
का। क्योंकि उसका दोनों लगा हुआ है।
उसमें जो मतलब
सिग्मा दोनों फुली
क्या?
नहीं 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 सॉरी एन का होगा।
फिल्ड है।
इसमें क्योंकि एन टू में सिग्मा टू पी जेड नीचे है शायद। तो उसमें एनर्जी
देखो आयनाइजेशन एनर्जी का मतलब होता है आउटर मोस्ट सेल से इलेक्ट्रॉन निकालना और इनफाइनाइट पे पहुंचाना। नाइट्रोजन के लिए आउटर मोस्ट शेल ये है। यही है ना आउटर मोस्ट शेल
हाँ सर।
हाँ सर।
N2 के लिए आउटर मोस्ट शेल ये है। तो दोनों में से किसका आउटर मोस्ट शेल स्टेबल है?
एन टू का।
एन टू का।
फुली फिल्ड
N2 का। फुली फील्ड नहीं, जिसका एनर्जी कम वो स्टेबल फुली फील्ड से कोई लेना देना नहीं है। जिसका एनर्जी कम वो स्टेबल ऑब्वियसली एनर्जी लेवल में नीचे आ रहा है ना सिग्मा टू पी जेड ठीक है?
ठीक है।
तो हम बोलेंगे कि भाई आयनाइजेशन एनर्जी N2 का ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू N क्यों? क्योंकि आयनाइजेशन एनर्जी N2 का जो आउटर मोस्ट शेल है वो ज़्यादा स्टेबल है। मतलब उससे इलेक्ट्रॉन निकालकर इनफाइनाइट पर पहुंचाना ज़्यादा डिफ़िकल्ट है किससे? N के कंपैरिजन समझ गए?
हाँ सर।
सर रीजन है मेरा कि मतलब वो फुली फिल्ड है तो ज़्यादा स्टेबल
सर
नहीं नहीं, वो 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 रीजन नहीं देना, वो रीजन नहीं देना।
रहता है हाफ़ फिल्ड
हाफ़ फील्ड फुली फील्ड वाला रीजन नहीं रीजन सिर्फ़ एनर्जी से देखना जिसका एनर्जी नीचे मतलब वो स्टेबल है मतलब वहाँ से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है। ये लॉजिक देना है fully filled half filled logic नहीं देना।
ठीक है।
सर जो पी जो पी ऑर्बिटल में जो हमने ऑर्डर बनाया है मुझे ऐसा लग रहा है कि वो गलत है क्योंकि अ, हमेशा नीचे वन वाला एक, एक नीचे हमेशा सिग्मा वाला होता है।
हाँ। इस ऑर्डर ये ये ऑर्डर सही लग रहा है?
नहीं सर।
ये सही नहीं लग रहा क्या? गलत बना दिया मैंने?
सर मुझे लग रहा है जो डायग्राम से।
एन टू का बराबर है सर वो ऑक्सीजन में एक्सेप्शन आता है।
सही है बराबर है। ऑक्सीजन में वो सिग्मा टू आ जाता
सही तो लिखा है।
हाँ सर।
हाँ सही सही लिखा है, जैसा ये है, फिर इसको देख के फिर ऐसा बना दो। सही है ना?
हाँ सर।
अब देखो मैं एक क्वेश्चन देता हूँ तुम्हें। क्वेश्चन क्या है? आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई इसी से, इसी कॉन्सेप्ट से मिलता जुलता कॉन्सेप्ट है। क्वेश्चन है sorry identify correct order of ionization energy between O2 and O. Oxygen और O में correct order of ionization energy बताना है।
बता दोगे?
ओ का ज्यादा रहेगा।
इसका ज़्यादा रहेगा आयनाइजेशन एनर्जी।
ऑक्सीजन का।
देखो, अगर मैं ऑक्सीजन के लिए O2 के लिए ऑर्डर लिखूं तो 16 इलेक्ट्रॉन होते हैं तो ऑर्डर क्या आएगा? K K sigma two S two sigma star two S two फिर पाई नहीं आएगा, फिर कौन आएगा? Sigma two P Z two ये के में भी दो दो इलेक्ट्रॉन है ना। फिर pi two P X two P Y इसमें टू टू कितने हो गए? दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, चौदह, दो और बचे ना। फिर पाई स्टार आएगा। पाई स्टार में कितने कितने इलेक्ट्रॉन आएँगे?
एक एक।
एक एक।
वन वन है ना। फिर sigma star two P Z. अब देखो एनर्जी ऑर्डर बनाए तो डायरेक्ट है ना, मैं वो वाला ही बना रहा हूँ, सबसे ऊपर वाला, नीचे वाले दो नहीं बना रहा, है ना। वो तो तुम्हें पता ही होगा कैसे होते हैं, नीचे वाले दो नहीं बना रहा। अब एनर्जी ऑर्डर में बनाऊं तो देखो टू पी फोर होता है लास्ट में ऑक्सीजन के एटॉमिक ऑर्बिटल में।
हाँ।
अब सबसे ऊपर आएगा ये sigma star two P Z, फिर पाई वाला आएगा, है ना, फिर नीचे अगेन पाई वाला आएगा, फिर नीचे ये आएगा। अब देखो कैसा है, ऐसा है, है ना। अब आउटर मोस्ट शेल से इलेक्ट्रॉन निकालना है तो एक तो O2 का एनर्जी लेवल यहाँ है और इसका आउटर मोस्ट शेल का एनर्जी लेवल यहाँ है, तो आयनाइजेशन एनर्जी किसका ज्यादा होगा?
ओ का।
O का ज्यादा होगा। O से इलेक्ट्रॉन निकालना डिफिकल्ट है O2 के कंपैरिजन में। समझ गए मेरी बात?
Yes sir.
Yes sir.
चलिए, तो कभी अगर ऐसा पूछ ले तो उसको हम लोग एमओटी से हम लोग बता सकते हैं। चलो अब मैं ना एसपी मिक्सिंग के बारे में बताता हूँ। एसपी मिक्सिंग का मतलब वो एनर्जी ऑर्डर क्यों ऐसा आ रहा था एक्चुअल में। वैसे देखो एसपी मिक्सिंग एक है ना मतलब एक प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट है, बट उसमें होता क्या है उसका थोड़ा सा मैं आइडिया तुम्हें दे देता हूँ ना।
सर
हम्म
सर हम लोग अ, मतलब ये डायग्राम बिना बनाए भी बोल सकते हैं ना कि अगर मैं ऑर्डर फिल करूँ तो जैसे एंटी बॉन्डिंग वाला ऊपर होता है।
हम्म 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 हम्म, बोल सकते हो, पर देखो डायग्राम मैंने इसलिए बना, एक समझाने के लिए तो डायग्राम बनाना ही पड़ेगा ना। मैं बिना डायग्राम बनाए बोल देता तो तुम्हें उतना पता नहीं चलता, तो एक बार समझाने के लिए डायग्राम बनाना ही पड़ेगा,
हाँ हाँ वही।
सर जनरली ऐसा भी बोल सकते हैं ना कि जिसमें सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन रहेगा, मतलब इलेक्ट्रॉन का जितना ज्यादा रहेगा उतना वो मतलब आयनाइजेशन एनर्जी उसका ज्यादा इजी रहेगा ना, मतलब कम रहेगा उतना आयनाइजेशन एनर्जी।
ठीक है। देखो जैसा मैंने बताया एनर्जी ऑर्डर से वैसा कर लेना, ठीक है। अभी इलेक्ट्रॉन ज्यादा रहेगा कम रहेगा इतना तो मैंने सोचा नहीं, अगर तुम सोच सकते हो तो देख लेना। बाकी सबसे बेसिक फंडे से अगर क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए तो वो सबसे आसान रहता है और आंसर सही आने की पॉसिबिलिटी सबसे ज्यादा रहती है। तो बेसिक फंडा सबसे यही है कि एनर्जी देखो, जिसका एनर्जी ज्यादा वो अनस्टेबल है, वहाँ से एनर्जी, वहाँ से इलेक्ट्रॉन इजीली निकलेगा, ठीक है, समझ गए।
हाँ सर।
हाँ।
अब एसपी मिक्सिंग होता है क्या, देखो एसपी मिक्सिंग क्या होता है मैं तुम्हें एक बार समझा देता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ भी है, एसपी मिक्सिंग का मतलब modification in energy of MOs due to S and P mixing. S और पी ऑर्बिटल की मिक्सिंग की वजह से ऐसा होता है। अब फर्स्ट पॉइंट लिखा है इसमें, it is practically observe that, एक सेकेंड रुकिए यार, मुँह में कुछ चला गया मेरे। It is practically observed that MOs of similar symmetry and energy do interact and repel each other, due to which energy of high energy MO is further increased and energy of low energy MO is further reduced. ये इंपॉर्टेंट सबसे, ये लाइन सबसे इंपॉर्टेंट है। और do interact and repel each other due to which energy of high energy MO further increase and energy of low energy MO is further reduced. कि भाई हम लोग बोलते हैं कि दो एमओ जिनकी एनर्जी सेम हो तो वो एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है, और हाई एनर्जी एमओ का एनर्जी और बढ़ जाता है, लो एनर्जी एमओ का एनर्जी और कम हो जाता है, ठीक है। तो हम बोलते हैं in case of electron less than equal to 14, homonuclear diatomic molecule sigma 2s and sigma 2pz have similar symmetry and hence interact to form modified MO in which energy of 2s reduce and 2pz is increased, ठीक है।
अब मैंने बोला है कि energy in case of electron less than equal to 14 देखो मैंने तुम्हें बताया भी है क्या? हम्म कहाँ गया? हम्म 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 हम्म। कि इलेक्ट्रॉन ग्रेटर देन 14 जो होते हैं ना, उनमें तो ऑर्डर नॉर्मल रहता है बट इलेक्ट्रॉन लेस देन 14 में क्या होता है? इलेक्ट्रॉन लेस देन 14 में क्या होता है? सिग्मा टू पी जेड और सिग्मा टू एस इंटरेक्ट करते हैं और जिसका एनर्जी पर मेरे को ऐसे पढ़ाना कंफर्टेबल नहीं है बट फिर मैं भी मैं ना देखो बताता हूँ कैसे करना है। हाँ देखो, अब यार इसमें स्क्रीन का लेंथ ज़्यादा नहीं है, फिर भी मैं बता देता हूँ। देखो हो क्या रहा है, मैंने एक बार इस डायग्राम से बताऊँगा ना तुम्हें ज़्यादा समझ आएगा। क्या है, नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो एनर्जी क्या हो रहा है,
इंक्रीज हो रहा है।
एनर्जी बढ़ रहा है, है ना, नीचे से ऊपर जा रहे तो। अब देखो दो एनर्जी ऑर्डर में लिखूँगा यहाँ पर, एक बार मैं एक साथ बना देता हूँ डायग्राम, फिर मैं एक्सप्लेन कर दूँगा ना। छोटे में कितना है इतना, हम्म
सर एक डाउट था। सर ये और हम लोग जो भी डायग्राम बना रहे हैं उसमें जो एनर्जी हम लोग डिफर कर रहे हैं वो ऑर्बिटल की पोटेंशियल एनर्जी रहेगी ना?
एमओ, एमओ की, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की।
मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की रहेगी ना पोटेंशियल एनर्जी?
हाँ हाँ हाँ।
हाँ ठीक।
अब इसमें देखो हमारे पास क्या है, सबसे नीचे एनर्जी में आता है कौन, सबसे नीचे एनर्जी में आता है सिग्मा वन एस, ठीक है, उसके ऊपर आता है सिग्मा स्टार वन एस, उसके ऊपर आता है सिग्मा टू एस, उसके ऊपर आता है सिग्मा स्टार टू एस, है ना। मैं ऐसे ही रफली एनर्जी बना रहा हूँ इनके, रफ एनर्जी और फिर sigma star two P Z, फिर दोनों पाई, फिर दोनों पाई स्टार, फिर sigma star two P Z, है ना। ये देखो ये एनर्जी ऑर्डर मैंने लिखा है किसके लिए, इलेक्ट्रॉन ग्रेटर देन 14 के लिए, जिसमें एसपी मिक्सिंग नहीं होती है, है ना, उसके लिए लिखा है। तो उसमें देखो ये कौन है, ये सिग्मा वन एस है, ये सिग्मा स्टार वन एस है, ये सिग्मा टू एस है, ये सिग्मा स्टार टू एस है, ये सिग्मा टू पी जेड है, सिग्मा टू पी जेड है, ये pi two p x equal to pi two p y है, ये pi star two p x equal to pi star two p y है, और ये sigma star two p z है। अब देखो इंटरेक्शन किस किस के बीच में होता है, यहाँ पे देखो थ्योरी में देखो इंटरेक्शन होता है सिग्मा टू एस और sigma star two p Z के बीच में। ये दोनों इंटरेक्ट करते हैं और जिसका एनर्जी कम है उसका और कम हो जाता है, जिसका एनर्जी ज्यादा है उसका एनर्जी और ज्यादा हो जाता है। ऐसे ही सिग्मा स्टार टू एस और sigma star two p Z में भी होता है, इसमें भी सेम इंटरेक्शन होता है, जिसका कम है उसका कम, जिसका ज्यादा है उसका और ज्यादा। तो पहले तो हम लोग सिग्मा टू एस और sigma, sigma two P Z को देखते हैं, ठीक है। तो क्या होता है देखो वन एस, अब है ना यहाँ पर मैं लिखूंगा क्या, आ, electron less than equal to 14 के लिए ऑर्डर। अब इसमें हो क्या रहा है देखो, यहाँ पर तो सिग्मा वन एस है एनर्जी सेम है, सिग्मा स्टार वन एस है एनर्जी सेम है। अब सिग्मा टू एस का एनर्जी कम हो जाएगा या ज्यादा हो जाएगा?
कम हो जाए।
कम हो जाएगा।
कम हो जाएगा ना। तो मैं बोलता हूँ सिग्मा टू एस का एनर्जी कम हुआ है थोड़ा सा, क्योंकि वो, अ, अट्रैक्शन हो रहा है ना इसलिए, तो ये कम होके यहाँ आ जाएगा। सिग्मा स्टार टू एस का एनर्जी भी क्या होगा, कम होगा, ठीक है। सिग्मा स्टार टू एस का एनर्जी भी थोड़ा सा कम होगा क्योंकि वो भी अपना अट्रैक्शन रिपल्सन कुछ तो हो रहा है उसमें sigma star two p Z से, तो इसका एनर्जी भी कम होगा, इसका एनर्जी कम होगा तो ये आ जाएगा यहाँ, ठीक है। सिग्मा टू पी जेड में क्या होगा, एनर्जी क्या होगा, सिग्मा टू पी जेड का एनर्जी बढ़
बढ़ जाएगी।
बढ़ जाएगी।
जाएगा। अब देखो इसमें क्या होता है, इसका एनर्जी बढ़ता है और बढ़ के कहां पहुंच जाता है, यहाँ, दोनों के बीच में।
बढ़ेगी।
ये जो पहले था वो वही है, ये यहाँ था वो वही है, ठीक है। ऐसे ही sigma star two p Z का एनर्जी भी क्या होता है,
बढ़ जाता है।
कम।
बढ़ेगा ना, कम क्यों होगा?
हाँ ठीक है ठीक है, बढ़ेगा।
तो ऐसा होता है एनर्जी में ये चेंजेस आते हैं। अब देखो चेंजेस आए तो इनको हम लिख देते हैं। चेंजेस आने से देखो क्या हुआ, सिग्मा वन एस जहां था वही है, सिग्मा स्टार वन एस जहां था वही है, सिग्मा टू एस बस थोड़ा सा कम हुआ, सिग्मा स्टार टू एस कम हुआ, ये pi two p x equal to pi two p y वही है, pi star two p x equal to pi star two p y वही है। अब एनर्जी इंक्रीज हुआ तो सिग्मा टू पी जेड इनके बीच में चला गया है, ऐसा ही होता है ना, और sigma star two p Z का भी एनर्जी बढ़ गया है। तो ऐसा होता है एसपी मिक्सिंग। हमें कुछ नहीं, हमें तो डायरेक्ट याद रखने हैं वो। समझ में आती है कहानी?
सर एक डाउट है।
हम्म।
सर हम लोग एनर्जी बढ़ रहा है या कम हो रहा है ये कैसे बता रहे हैं? वो समझ में नहीं आ
नहीं, यही तो यही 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 तो मैंने लिखा ना ऊपर, देखो सबसे ऊपर एक ही लाइन लिखी it is experimentally observed that
अच्छा हाँ ठीक है याद रखना।
ठीक है? बाकी है ना, ये जो चीज़ मैंने बताई है ना, ये कोई नहीं बताएगा तुम्हें कि ऐसा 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 होता है, ठीक है?
ठीक है सर।
एक सेकंड रुको यार, मैंने नोट्स उल्टे कैसे हो गए, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हमारा एमओटी खत्म हो गया, मैं मेरे आईपैड को वापस सीधा कर लेता हूँ। तो इसको तुम दे, अरे ये तो वापस सीधा हो गया, मैंने वैसे लिखा था, फिर भी सीधा हो गया क्या है वो, मस्त था ये तो। मुझे लगा ये तिरछा हो जाएगा, पर ठीक है। हमें वहाँ पर स्पेस ज़्यादा मिल गया। समझ में आया एसपी मिक्सिंग कैसे किया मैंने?
हाँ सर।
हाँ सर आ गया।
ठीक है, चलो अच्छी बात है। और टाइम हमारे क्लास कब खत्म होता है?
इलेवन फिफ्टीन
पंद्रह मिनट है।
पंद्रह पंद्रह मिनट और है, ठीक है, पंद्रह मिनट में हम लोग है ना, देखो मैं मेटलिक बॉन्डिंग थोड़ा बाद में पढ़ाऊँगा, पहले आयनिक बॉन्ड में पहले पढ़ा देता हूँ ना।
सर एमओटी में और एक डाउट था। अगर क्वेश्चन में ना अभी जेड एक्सिस इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है अगर कोई और एक्सिस इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है तो चेंज कैसे होगा ये डायग्राम
हम्म। डायग्राम क्यों चेंज करना है हमें तो ऑर्डर देखने हैं ना।
नहीं मतलब जहाँ पे टू पी एक्स है वहाँ वो तो अलग अलग हो जाएगा ना टू पी वाई वो सब अलग अलग हो जाएगा तो वो कैसे होगा वो समझ
देखो, अगर एक्स एक्सिस को आईएनए बनाया है ना तो जहाँ सिग्मा टू पी जेड है उसकी जगह क्या लिखोगे? बताओ।
सिग्मा टू पी एक्स
ठीक है, और बाकी पाई वाले भी लिख सकते हो ना ऑब्वियसली जो जो यार इसमें ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है, जो इंटरन्यूक्लियर एक्सिस है उसके अलोंग सिग्मा बॉन्ड बनेगा, बाकी के अलोंग पाई बॉन्ड बनेगा, इसमें क्या दिक्कत है?
सर
हम्म?
सर मतलब ये जो आपने ऊपर एसपी मिक्सिंग सिखाया उसमें मतलब ग्रेटर देन फोर्टीन वाला अ, मतलब क्या हो रहा है उसका?
ये देखो मैंने ग्रेटर देन 14 वाला ऑर्डर इसलिए लिया ताकि तुम उसके रिस्पेक्ट में चीज़ों को देख पाओ, उसमें कुछ नहीं हो रहा है। लेस देन 14 में एसपी मिक्सिंग होती है तो उसके रिस्पेक्ट में मैंने ऑर्डर ऊपर नीचे करके बताए हैं बस, ठीक है।
अच्छा ठीक है।
और इस थ्योरी को पढ़ोगे तो समझ आ जाएगा। बाकी एसपी मिक्सिंग में बहुत दिमाग नहीं लगाना, डायरेक्ट ऑर्डर याद कर लो, क्वेश्चन तो उससे भी हो जाएँगे।
हाँ ठीक। ठीक है।
सर फर्स्ट पॉइंट एक मिनट दिखाना।
क्या दिखाऊं?
फर्स्ट पॉइंट हाँ सर।
चलिए अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं। अब हमारे पास दो ही बॉन्ड बचे हैं पढ़ने को।
sir जो
हाँ बोलो।
सर जो मैंने बोला तो उसमें आपने बोला कि सिग्मा इंटरन्यूक्लियर एक्सिस पे सिग्मा बॉन्ड बनाएगा ना?
हम्म।
हाँ तो सिर्फ़ सिग्मा बॉन्ड चेंज होगी ना मतलब पाई बॉन्ड वैसे ही रहेगी ना पाई बॉन्ड में आ,
पाई बॉन्ड वैसे ही रहेगा, क्यों भाई?
क्यों रहेगा वैसे ही पाई बॉन्ड? तो कैसी कैसी बातें करते हो यार तुम लोग। अगर इंटरन्यूक्लियर एक्सिस एक्स हो गया है वाई और जेड के अलोंग बनेगा ना अब,
हाँ हाँ समझा। हाँ समझा सर। हाँ हाँ।
ठीक है। आ, अब देखो हम लोग बात करते हैं, अब हमारे पास दो ही बॉन्ड बचे हैं पढ़ने के लिए, एक तो आयनिक बॉन्ड जिसको हम लोग इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी बोलते हैं, ठीक है। एक सेकंड रुको। आयनिक बॉन्ड और इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड, एक तो आयनिक बॉन्ड बचा है हमारे पास पढ़ने को, इसको आयनिक बॉन्ड और इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड बोलते हैं। एक दूसरा बचा है हमारे पास मेटलिक बॉन्ड। तो मेटलिक बॉन्ड तो ज्यादा बड़ा नहीं है, आयनिक बॉन्ड में हम लोग फजान रूल वो सब चीजें को पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग आयनिक बॉन्ड के बारे में कुछ पॉइंट्स लिख लेते हैं, जितना टाइम है हमारे पास उसके अकॉर्डिंग। तो देखो फर्स्ट पॉइंट इज, आ, क्या है फर्स्ट पॉइंट आयनिक बॉन्ड में, ये तो तुम्हें पता ही होगा, कैटायन एनायन के इंटरेक्शन के बीच से बनता है, ठीक है ना, इतना तो पता होता सबको। First point is ionic bond is non-directional in nature, while covalent bond is directional in nature. कैसे एक्सप्लेन करते हैं इस चीज को?
कोवैलेंट बॉन्ड में ऑर्बिटल्स होते हैं वो डायरेक्शनल होते हैं।
टू वन हाँ।
ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं बोलते हम लोग, ऐसा बोलते हैं कि कोवलेंट बॉन्ड तभी बनता है जब ऑर्बिटल एक अप्रोप्रिएट डायरेक्शन में ओवरलैप करे। ऐसा नहीं कि ऑर्बिटल को किसी भी डायरेक्शन में तुमने ओवरलैप करा दिया और बोलो भाई कोवलेंट बॉन्ड बन गया, ये तो पॉसिबल नहीं है ना,
हाँ सर।
नहीं है ये पॉसिबल, ठीक है। हम किसी भी डायरेक्शन में ऐसे मन गढ़ंत ओवरलैपिंग नहीं करवा सकते कोवलेंट बॉन्ड में, बट आयनिक बॉन्ड में चलेगा। Ionic bond is simple electrostatic force of attraction between cation and anion, तो किसी भी डायरेक्शन से कैटायन एनायन का अट्रैक्शन हो सकता है, तो आयनिक बॉन्ड का कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं होता। क्लियर हुआ बात?
सर आयनिक बॉन्ड में कोई Orbital concept नहीं रहेगा ना?
Yes sir.
नहीं, आयनिक फोर्स है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, ठीक है। Second point, it is formed by transfer of electron from one atom to another. Covalent bond बनता है शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से, उसमें शेयरिंग करेंगे। आयनिक बॉन्ड बनता है ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से, शेयरिंग नहीं होगी, एक बार जो दे दिया वो दे दिया, ठीक है। Second, third point, it is formed between metal and non metal. Fourth point, important point है क्या? हम लोग बोलते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन गेन और loss by an atom is called electrovalency. कोई तुमसे पूछे NaCl में सोडियम का इलेक्ट्रोवैलेंसी कितना है तो क्या बोलोगे?
एक।
दो है।
अरे
NaCl ना, हाँ एक है।
NaCl में सोडियम का इलेक्ट्रोवैलेंसी बोलेंगे वन, ठीक है। ऐसे में बोलूं MgCl2 में मैग्नीशियम का इलेक्ट्रोवैलेंसी कितना है?
हाँ।
दो।
दो है।
टू है, ठीक है। तो ऐसा हम लोग बोलते हैं, ठीक। इसके अलावा आयनिक बॉन्ड में ही हम लोग एक कॉन्सेप्ट पढ़ाते हैं क्या, that is known as lattice energy. क्या होता है लैटिस एनर्जी?
स्ट्रक्चर का एनर्जी।
वो वन मोल ऑफ लैटिस को ब्रेक करते हैं।
मैं डेफिनेशन लिख देता हूं। This is the amount of energy released. This is the amount of energy released to break one mole of lattice into its constituent gaseous ion, है ना। इसका दो डेफिनेशन है, एक तो ब्रेक करने के टर्म्स में, एक फॉर्म करने के टर्म्स में। ब्रेक करने का मतलब होता है amount of energy released when one, उल्टा गलत लिख दिया मैंने, है ना, रिलीज थोड़ी होगा, ब्रेक कर रहे हैं तो एनर्जी तो रिक्वायर्ड होगा ना। ब्रेक करने की टर्म्स में बोल रहे हैं कि amount of energy required to break one mole of lattice into its constituent gaseous ion. इसके अलावा एक डेफिनेशन और होता है, वो फॉर्म करने की टर्म्स में होता है। क्या? This is the energy released, this is the energy released when one mole of lattice is formed from its constituent gaseous ion. ठीक है? कि देखो या तो वन मोल जैसे बॉन्ड की बॉन्ड एनर्जी के रिस्पेक्ट में हम लोग बोलते हैं ना कि बॉन्ड को फॉर्म करना है तो एनर्जी रिलीज़ होगी और बॉन्ड को ब्रेक करना है तो एनर्जी देनी पड़ेगी। सेम वैसा ही है कि अगर एक मोल हमें क्या बनाना है लैटिस बनाना है तो जो एनर्जी रिलीज़ हो वो लैटिस एनर्जी है, या एक मोल लैटिस को ब्रेक करना है उसके गैसियस आयन में तो जो एनर्जी देनी पड़े वो लैटिस एनर्जी है, ठीक है? जैसे सपोज़ करो हमारे पास NaCl solid है, उसको हमने NaCl solid है, उसको हमने Na plus gas और Cl minus gas में ब्रेक कर दिया। तो यहाँ पर जो डेल्टा H होगा किस टर्म में डिफाइन होगा?
Lattice energy
lattice energy. और ये हमेशा क्या रहेगा? पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि हमने तो लैटिस को ब्रेक किया है ना तो एनर्जी देनी पड़ेगी, ठीक है? ऐसे ही मान लो इस NaCl solid को मैंने पानी में डाला तो क्या बना? Na plus aqueous plus Cl minus aqueous. तो यहाँ पर जो डेल्टा H define होगा वो क्या होगा?
delta H of solution plus delta H of lattice energy
delta H solvation, ठीक है? और यहाँ से यहाँ तक जो होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? डेल्टा एच ऑफ़ हाइड्रेशन। अब delta H of hydration is always negative, ठीक है? लैटिस को ब्रेक कर रहे हैं तो डेल्टा एच पॉजिटिव है, लैटिस और हाइड्रेशन होता है डेल्टा एच वो होता है हमेशा नेगेटिव। अच्छा, अब हम लोग यहाँ से एक चीज बोल सकते हैं क्या? Delta H solvation is equal to delta H L E plus delta H hydration, ऐसा बोल सकते हैं,
हाँ सर।
हाँ।
ठीक है? अब ये मेरा पॉजिटिव है, ये मेरा नेगेटिव है, ठीक है? तो हम बोलते हैं for solubility of salt, water में सॉल्युबल होकर एक्वस आयंस बनाएगा, उसके लिए बात करते हैं हम लोग कि सॉल्ट मेरा वाटर में सॉल्युबल है नहीं, उसके लिए delta H solvation should be negative,
negative.
negative
ठीक है? अब डेल्टा एच सॉल्वेशन नेगेटिव कब होगा? जब डेल्टा एच एल ई का मैग्नीट्यूड और डेल्टा एच हाइड्रेशन के मैग्नीट्यूड में क्या रिलेशन हो?
hydration का मैग्नीट्यूड ज़्यादा होना चाहिए।
डेल्टा
हाइड्रेशन का मैग्नीट्यूड ज़्यादा होना चाहिए। जब हाइड्रेशन का मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा तभी हम बोलेंगे सॉल्ट is water soluble या सॉल्युबल, जो भी बात कर रहे हैं। हाइड्रेशन का मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा मतलब एंथैल्पी ऑफ़ नेगेटिव ज़्यादा होगी in in terms of magnitude, तभी हमारा सॉल्ट सॉल्युबल होगा। नहीं है अगर ऐसा तो हमें हीट वीट करके या शेकिंग करके कैसे भी करके हमें उसको मिलाना पड़ेगा, ठीक है? समझ गए?
हाँ सर।
चलिए, एक चीज़ और पढ़ लेते हैं हम लोग क्या? Favourable favourable conditions for formation of ionic bond. Ionic bond बनने के फेवरेबल कंडीशंस क्या क्या है? कब कब आयनिक बॉन्ड बन सकता है? फर्स्ट आयनाइजेशन मेटल और नॉन मेटल के बीच में बनता है ना? तो ionization energy of metal should be क्या हाई या लो?
लो।
Should be low या लेस है ना? क्योंकि जब मेटल का आयनाइजेशन एनर्जी लेस होगा तब वो इजीली कैटाइन बना लेगा। हम चाहते हैं इजीली कैटाइन और एनायन बन जाए तो वो इजीली कैटाइन बना लेगा। ऐसे electron affinity of non metal should be
high.
high. अगर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज़्यादा होगी तो वो इजीली एनायन बना लेगा, इजीली कैटाइन एनायन बन गए तो इजीली आयनिक बॉन्ड बनेगा। Third condition is lattice energy of ionic compound, है ना? हम बॉन्ड फॉर्मेशन की टर्म्स में बात कर रहे हैं, तो lattice energy of ionic compound should be क्या, हाई या लो? हाई। कि भाई कैटायन एनायन के बीच में बॉन्ड बनेगा तो लैटिस का फॉर्मेशन होगा, लैटिस एनर्जी ज़्यादा होगी तो जितनी ज़्यादा एनर्जी रिलीज़ होती है उतना ही ज़्यादा स्टेबल मेरा लैटिस बनता है। समझ में आती है बात?
हाँ सर।
चलिए तो आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है?
सर वो delta H solvation is equal to delta H L E plus delta H hydration level बताना है एक बार।
क्या बात हूँ कि ये कैसे हो गया ऐसा?
हाँ सर एक बार एक्सप्लेन करिए ना।
देखो ऐसा होता है कि कोई रिएक्शन ए से बी में जा रही है, कोई रिएक्शन फिर बी से सी में जा रही है, इन दोनों को रिएक्शन का सम किया तो ए से सी बन गया। इस रिएक्शन का डेल्टा एच अगर एक्स है, इस रिएक्शन का डेल्टा एच अगर वाई है, तो दो रिएक्शन को सम करते हैं तो उनका डेल्टा एच का भी सम हो जाता है एक्स।